Hey guys welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग हैप्पी हेल्दी और फिट होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया से हूँ। काम डाउन हूँ, अच्छी सी नींद आई थी, मूड अच्छा है और दिल में बहुत शांति है। तो आज दिल की शांति को मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कैसे आज मैं अपना makeup करने वाली हूँ। तो makeup मैं इसलिए आज makeup की वीडियो शेयर करने वाली हूँ क्योंकि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है makeup के तरीके हर इंसान की अपनी अपनी स्किन होती है तो जो प्रोफेशनल makeup होता है ना वो प्रोफेशनली कर सकते हैं क्योंकि उनको पता होता है एज, स्किन टाइप और ये वो, लेकिन हम घर में बैठे किस तरह से makeup कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है हमको वही स्टेप यूज़ करने हैं जो कि बताए जाते हैं बहुत सारी वीडियो में। हम अपनी स्किन के हिसाब से और कहाँ पैची स्किन है, कहाँ पर ज़्यादा कुछ लगना है, कहीं पर कंसीलर ज़्यादा लगना है, कहीं पर फाउंडेशन ज़्यादा लगनी है, तो उस हिसाब से हम अपना makeup कर सकते हैं। तो मैं तो किसी को भी फॉलो नहीं करती हूँ, मैं अपनी स्किन को देखती हूँ, कैमरे में लाइट में अच्छी तरह से देखती हूँ, अगर मेरी स्किन ठीक लग रही है makeup है कहीं पर पार्टी में जाने के लिए या वैसे ही कहीं जाने के लिए, गेट टुगेदर के लिए, तो मैं वैसा ही makeup करती हूँ। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि मैं कैसा makeup करती हूँ। अगर मैं सोच लीजिए मैं गेट टुगेदर के लिए जा रही हूँ तो उसके लिए जो मैं makeup करने वाली हूँ वो मैं आपसे शेयर करती हूँ, तो आपको अच्छा लगेगा और आप भी उसी हिसाब से कम ज़्यादा करके अपना makeup कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत से नॉर्मली देखो, नॉर्मल सी कंघी है, इससे मैंने ज़रा से कॉम कर ली है, लेकिन कॉम तो वैसे कर ली ताकि बालों को पीछे कर सकूँ, और मैं इसको ऐसे करके लगा लेती हूँ ताकि मेरे बाल पीछे रहें। तो अब स्टेप शुरू करते हैं। फर्स्ट, यहाँ स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैंने ब्लू नेक्टर का मॉइस्चराइज़र क्रीम लिया है जो कि मेरा स्किन टाइप है और मुझे सूट करता है। यहाँ अच्छे से जेंटल मसाज कर लिया है ताकि जो मॉइस्चराइज़र है वो स्किन के अंदर अच्छी तरह से रस बस जाए, स्किन खूबसूरत लगे। फाउंडेशन मेरे पास बहुत सारे ब्रांड के हैं, जैसे कि स्पॉटलाइट का, स्विस ब्यूटी का और शुगर का, लेकिन मैं यहाँ पर इस्तेमाल करने वाली हूँ स्पॉटलाइट का। फाउंडेशन का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है और वाटरप्रूफ हो तो क्या कहने हैं। मेरे को बहुत पसीना आता है इसलिए मैं वाटरप्रूफ फाउंडेशन ही लेती हूँ। इसको अच्छी तरह से टैप टैप करके पूरे फेस में लगा लेना है और उसके बाद ब्रश लेकर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है और हर एप्लीकेशन के बीच में एक मिनट का गैप ज़रूर रखना है। जैसे पहले हमने मॉइस्चराइज़र लगाया तो एक मिनट के गैप के बाद मैं फाउंडेशन लगाऊंगी और उसके बाद अब अगला एप्लीकेशन जो भी करूँगी उसके लिए भी मैं एक मिनट का गैप ज़रूर डालूँगी। मैंने ब्लेमिशेस छुपाने की कोशिश की है, उस जगह पर मैंने फाउंडेशन ज़्यादा लगाई है और इसको अच्छी तरह से लगा लिया है। उसके बाद मैं अगला स्टेप लगाऊंगी लिक्विड कंसीलर। कंसीलर को मैं ब्लेमिशेस और डार्क स्पॉट वाली जगह पे लगाऊंगी और उनको छुपा दूंगी अच्छी तरह से। अच्छी तरह से इनको अच्छी तरह से इसको ब्लेंड कर लेना है पूरे फेस पे। और वैसे भी इस जगह पे ब्लशर आना है तो वो अगर थोड़ा सा शो भी हो रहा है तो वो शो नहीं होगा। मतलब मेरी स्किन के लिए इसी तरह से makeup सूट करता है, तो आप देखेंगे वो बिल्कुल ही नहीं पता चलेगा। और ब्लेमिश अगर ब्लेमिशेस पे मतलब सीधा मैं अगर लगाऊंगी ना ये ब्लशन तो उससे क्या होगा, वो डार्क डार्क दिखेगा। तो ऐसे कंसीलर लगाने के बाद लगाऊँगी तो वो डार्क नहीं दिखेगा। कंसीलर को अच्छी तरह से अप्लाई करें, अच्छे makeup की यही निशानी होती है।
देखिए, मैंने ब्लेमिशेस को छुपाने की कोशिश करी है अच्छी तरह से। आप इस ब्लेंडर को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इस ब्रश को यूज़ किया है।
एज के साथ साथ आईब्रोज़ भी थोड़ी हल्की हो जाती हैं तो मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है ताकि ज़्यादा हाईलाइट ना हो। उससे मैंने उसको टच कर दिया है जहाँ जहाँ से आईब्रोज़ हल्की थी, जिससे कि वो थोड़े से इस makeup के साथ अच्छी लुक देगी आईब्रोज़। तो इस तरह से मैंने उनको फिल कर दिया। यहाँ आई शेडो लगाने के बाद मैंने कैमरा ऑन किया है, उससे पहले मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी।
मैंने इसमें लाइट और डार्क दो कलर लिए हैं। ऊपर मैंने लाइट कलर भरा है यहाँ सारा और बाकी नीचे आईलिड्स पे मैंने थोड़ा डार्क कलर, डार्क शेड भरा है। अब हम काजल और आईलाइनर दोनों लगा लेते हैं।
काजल को थोड़ा सा बाहर की तरफ लगाएंगे, वाटर लाइन को छोड़ देंगे, जिससे कि मेरी आई आंखें छोटी हैं तो थोड़ी सी आंखें बड़ी लगती हैं। किनारे तक मैं लेकर जाती हूँ जिससे कि काजल सुंदर लगता है। काजल लगा के मेरी आंखें खूबसूरत लगती हैं, तो थोड़ा सा काजल मैंने ऊपर की तरफ भी लगा लिया है।
आंखें कमज़ोर हैं, <laughs> थोड़ी सी चश्मा लगा हुआ है ना, तो थोड़ा सा इसलिए इस मिरर का साथ ले रही हूँ।
आईलाइनर, पतला पतला आईलाइनर लगाने के बाद आंखें और भी खूबसूरत लगती है, इसलिए आईलाइनर लगाना मत भूलिए। अगर आंखों पे बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ जाएं तब आईलाइनर को अवॉइड करना चाहिए, तब सिर्फ मस्कारे से काम चलाना चाहिए। लेकिन मैं मस्कारा नहीं लगा रही हूँ, मैं आईलाइनर लगा रही हूँ, क्योंकि अभी तक मेरी आंखों पे ज़्यादा झुर्रियाँ नहीं आई हैं, थोड़ी कम आई हैं। <laughs>
ये वाला मिरर एक साइड से ज़्यादा बड़ा दिखता है और एक साइड से नॉर्मल दिखता है, तो मैं इसको यूज़ करती हूँ। तो मेरे हिसाब से मेरा आईज़ का makeup हो गया है डन।
अब ब्लश ऑन की बारी है, तो मैंने शुगर का ब्लश ऑन लिया है और दो शेड मिक्स किए हैं, एक डार्क पिंक कलर है और एक पीच कलर है। तो उन दोनों को मिक्स करने के बाद मैंने अपनी चीक्स पे लगाया है, जिससे कि ये बहुत अच्छा टिंट आएगा इसका। और इसको थोड़ा सा आपने नोज़ पे भी अप्लाई करना है, फोरहेड पे भी अप्लाई करना है और हल्का सा चिन पे भी अप्लाई कर लेना है। तो अब लिप्स की बारी है। मैंने लिप बेस पहले लगाया है, लेकिन मैंने उस वक्त कैमरा नहीं ऑन किया था। लिप बेस लगाने के बाद मैं लिप लाइनर से आ, उसको लाइन दूंगी। मैंने फॉर स्विस ब्यूटी का लिप लाइनर लिया है, उससे थोड़ा सा शेप दे दिया। ऊपर वाला होंठ मेरा पतला है तो उसको थोड़ी बाहर की तरफ शेप दे दी है। और नायका का एक पिंक शेड, उसका एग्जैक्ट शेड नहीं बता सकती, लेकिन पिंक में शेड है वो मेरे लिप्स पे बहुत सूट करता है, तो मैंने उसको ही अप्लाई किया है। चलिए बालों पे थोड़ा सा कॉम मार लेते हैं और खूबसूरत सा लुक दे देते हैं।
तो लीजिए, मेरा गेट टुगेदर के लिए makeup है रेडी। अच्छी लग रही हो ना?